एक बार फिर मुख्यमंत्री योग्याद तनात के एक विधायक ने कुछ ऐसा बयान दिया है जिस पर विवाद खड़ा हो गया है भाजपा विधायक विक्रम सेनी ने हिंदूों को जादा बच्चे पैदा करने की सलहा दी है और तो और ये बात उन्होंने जनसंख्या नियंतरन अभ्यान कारेक्रम को संबोधित करते हुए कही है विधायक विक्रम सेनी ने कहा कि जब तक जनसंख्या नियंतरन कानून नहीं आ जाता मेरे हिंदू भाईयो तुम्हें जूट है तुम्हें बच्चे पैदा करना जादी रखना चाहिए उन्होंने ये भी कहा कि हिंदू दो बच्चे वादी नीती को अपनाते हैं लेकिन दूसरे ऐसा नहीं करते कानून सब के लिए एक समान होना चाहिए विधायक यहीं पर नहीं रुके उन्होंने आगे कहा कि जब हमारे दो बच्चे थे तो मेरी पत्नी ने कहा कि हमें तीसरे बच्चे की जरूरत नहीं लेकिन मैंने कहा कि हमारे चार से पाँच बच्चे होने चाहिए धडले से उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं इससे पहले भी जनवरी में उन्होंने कहा था कि भारत हिंदूओं के लिए है और इसलिए इसे हिंदुस्तान के नाम से जाना जाता है हाला कि उन्होंने बाद में अपनी सफाई देते हुए कहा कि उनका यह बयान मुस्लिमों के खिलाफ नहीं बलकि पाकिस्तान की खिलाफ था जानकारी के लिए आपको बता दें कि सेनी 2013 मुझफवर नगर दंगा मामले में आरोपी रहे हैं और उन्होंने उस दोरान गायों को मारने और अपमानित करने वाले लोगों को पीटने की धमकी भी दी थी इससे पहले भी मुझफवर नगर के खतोली विधायक इस तरह के विवादित ब्यान दे चुके हैं एनमेफ नियूस की रिपोर्ट